Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope everyone is good and doing well. So guys, आज का वीडियो हमारी बॉडी केयर रिलेटेड होने वाला है, तो मेक श्योर कि आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। So with any further ado let's get started. तो गाइस, जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है वो है beans. Beans के मैं आपके साथ कुछ फ़ायदे शेयर करती हूँ। beans एक्ने के लिए अच्छा है, वेट लूज़ के लिए अच्छा है, कैंसर को प्रिवेंट करने के लिए अच्छा है। Then ये आपके ब्लड लोअर ब्लड प्रेशर के लिए अच्छा है, एंटी एजिंग के लिए भी अच्छा है और इम्प्रूव करता है ब्लड शुगर कंट्रोल को, आपकी स्किन के लिए अच्छा है, हेल्दी स्किन के लिए, और इम्प्रूव करता है मेमोरी पावर को, और आपकी आइज़ के लिए भी ये बहुत अच्छा है। और अब हमें इसे ब्लेंड करके इस्तेमाल करना है। यहाँ पर आप देखें, मैंने इसे ब्लेंडर में डाल के अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और इसका पाउडर बन गया है। हमें वैसे beans इस्तेमाल नहीं करने हैं, उसका पाउडर चाहिए क्योंकि हम इसका एक scrub बनाने वाले हैं। तो ये पाउडर हमें स्क्रबिंग में हेल्प करेगा, ये हमारी स्किन को सॉफ्ट करेगा, एक्सफोलिएट करेगा, स्मूथ बनाएगा, डेड स्किन को रिमूव करेगा। हेल्दी स्किन के लिए अच्छा है, dry skin, normal skin, oily skin, कोई सी भी स्किन इसका इस्तेमाल कर सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी मसला नहीं है किसी भी स्किन के साथ, बल्कि अच्छे से अच्छे रिज़ल्ट्स आपको मिलेंगे इसके इस्तेमाल के बाद। कब तक स्टोर करना है वो सब मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगी, ठीक है। एक्ने के लिए भी अच्छा है, रिंकल्स, फाइन लाइंस जो आ जाती हैं उन वो वाली स्किन भी इसका ज़रूर इस्तेमाल करें, एंटी एजिंग वाली स्किन भी इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। ये आपकी स्किन को बिल्कुल यूथफुल बना देगी, यंगर दिखाएगी। ऐसा ये मैजिक करने वाले है, करने वाली है आपके चेहरे पर। हम जो ये मार्केट बेस्ड scrub यूज़ करते हैं उन्हें थोड़ा सा अवॉइड करके इसका इस्तेमाल लगाने में और खाने में ज़्यादा करें तो आप देखेंगे कि डिफरेंस बहुत जल्दी आएगा। अब हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट जिसमें ऐड करने वाले हैं वो है honey. Honey के तो बेशुमार फ़ायदे, और मैं आपसे कितनी बार कह चुकी हूँ कि honey मेरा मोस्ट फेवरेट प्रोडक्ट है, चाहे नेचुरल प्रोडक्ट है, चाहे वो बालों पे हो, स्किन में हो, लिप्स पे हो, it's best ingredient, natural ingredient. अब इसके कुछ मैं जो है आपके साथ फ़ायदे शेयर करती चलूँ। Honey एक nature most revered skin remedy है। ये एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक एबिलिटीज़ रखता है ख़ुद में। Honey के जो benifits हैं वो ऑयली एक्नी प्रोन स्किन के लिए बहुत ज़्यादा है। Honey जो है एक नेचुरल ह्यूमेक्टेंट है जो कि आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखने में हेल्प करता है, पर ऑयली नहीं रखेगा क्योंकि जो ह्यूमेक्टेंट्स है वो ड्रॉ मॉइस्चराइज करते हैं आपकी स्किन से विदाउट रिप्लेसिंग it, ठीक है।
ये क्लिनजर की तरह काम करता है, एक्सफोलिएटर, मॉइस्चराइज़र, एक्नी के लिए anti ageing, healing, chapped lips, nail cuticles, hand repair, cracked heel, hair conditioner, body conditioner, under eye circles और रिलीव करता है टायर्ड स्किन को, स्मूथ करता है आपकी स्किन को और भी बहुत ज़्यादा इसके benifits हैं। अगर आपको ड्राई लिप्स से मसला है तो हनी इस्तेमाल करें, ग्लोइंग स्किन चाहिए तो हनी इस्तेमाल करें, हील सनबर्न करना है तो हनी इस्तेमाल कर सकते हैं आप, और फेड्स अवे स्केयर्स के लिए भी आप हनी यूज़ कर सकते हैं। हमारे घर में तो जो है हमें नेचुरल हनी मिला करता था, जो कि बिल्कुल जो ना छत्ते से हमें मिलता था और नेचुरल था, और मैं इसको बहुत बालों पर इस्तेमाल करती थी, बहुत स्किन पर, और मुझे इतने लाजवाब उस बिल्कुल नेचुरल सामने जो है ना आंखों के सामने बिल्कुल वो निकल कर एक जार में आता था, कुछ केमिकल कुछ भी नहीं, तो तो उसका और ही मज़ा था। लेकिन मार्केट बेस्ड हनीज़ भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब तो हम वही इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि जिस ट्री पे जो हनी हमें मिलता था ना वो बेचारा ट्री ख़राब हो गया है, जिसकी वजह से अब हमें वो नहीं मिलता। तो अब हम मार्केट बेस्ड यूज़ करते हैं, इसके भी आपको उतनी ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, तो कोई मसला नहीं है, आप मार्केट बेस्ड हनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब आपने जो ऐसे हनी के साथ अच्छे से मिक्स करना है, ये जो है ना मिक्स होने में थोड़ा टाइम लेता है। इस तरह से पहले जिसमें मैं चम्मच घुमा रही थी वैसे नहीं, लेकिन ना दूसरी तरह से मिक्स होगा, साथ चम्मच और अपने बाउल के साथ लगा लगा कर हनी आप थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएं, मिक्स करते जाएं, डालते जाएं, मिक्स करते जाएं। एकदम हनी बिल्कुल मत डालें क्योंकि यहाँ तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा कि आपको beans powder ज़्यादा करने पड़ेंगे और मेजरमेंट हिल जाएंगी, जिनकी वजह से एक मेस क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो आप थोड़ा थोड़ा डालकर मिक्स करें। अब आप देखें इस तरीके से आपने मिक्स करना है, जैसे मैं आपको यहाँ दिखा रही हूँ। चम्मच हिलाने से तो वो मिक्स नहीं होगा क्योंकि जो नीचे नीचे का रह जाता है ना पाउडर, उसका मसला बन जाता है, फिर तो हमें बार बार हनी यूज़ करना पड़ता है। तो आप दूसरी तरह से लगा लगा के बिल्कुल ऐसे मसल मसल के उसे करेंगे ना तो वो मतलब हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से जिस तरह मैं आपको भी वीडियो में दिखा रही हूँ, इस तरह आपको मिक्स करना पड़ेगा हनी, इसको हनी के साथ, क्योंकि दूसरी तरह तो वो मिक्स हो ही नहीं पाएगा, आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो अब इन्हें हमें जो है इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है उस वक्त तक जब तक ये अच्छा सा जो है ना एक scrub ना रेडी हो जाए, उस टाइम तक आप इसका एक मिक्सचर बनाते जाएं हनी डाल डाल के। Then मैं आपको बताऊंगी कि फिर नेक्स्ट हम इसके अंदर क्या इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। ये जो scrub है इसके अंदर हमने हनी डाला है जो क्लींजर की तरह, कंडीशनर की तरह, मॉइस्चराइज़र की तरह वर्क करता है, और beans हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करेंगे क्योंकि हम वो एक पाउडर स्क्रबर फॉर्म में है, तो हमारी स्किन एक्सफोलिएट होगी, सॉफ्ट एंड स्मूथ होगी। और यहाँ पर देखें ममा की हेल्प से मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। थर्ड इंग्रेडिएंट है विटामिन सी ऑयल। इसका रिव्यू मैं अपने चैनल पे डिटेलिंग में दे चुकी हूँ, इसके बेनिफिट सब शेयर कर चुकी हूँ। फटाफट से जाएँ मेरे चैनल पे क्लिक कर मेरी तमाम वीडियोस देखे हैं। इसीलिए कहती हूँ कि बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। ज़रूरी नहीं है आपको यही विटामिन सी ऑयल चाहिए, आप कोई सा भी एसेंशियल ऑयल डाल सकते हैं मज़ेदार सी खुशबू के लिए, tea tree essential oil, rose essential oil, या फिर आप चाहें तो नॉर्मल ऑयल्स भी डाल सकते हैं जिस तरह कोकोनट, आलमंड। और अगर आप इनमें से कुछ नहीं डालना चाहते हैं तो आप अवॉइड कर सकते हैं। ऑयल के साथ अच्छे से हमने इसे मिक्स करना है और उसके बाद हमारा स्क्रब रेडी हो चुका है। अब मैं इसे अप्लाई करने के आप लोगों के साथ दो तरीके शेयर करूँगी। पहला तरीका तो यहाँ पर है कि हम, मैं यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रब ले रही हूँ बाउल में एक साइड पर करके, ठीक है, इसको हम हटा देंगे। अभी जो बाउल में हमारे पास स्क्रब है इसके अंदर मैं ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा रोज़ वाटर। रोज़ वाटर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। ये अप्लाई करने का सेकंड वे है। रोज़ वाटर के benifits भी बड़े मज़ेदार हैं, ये आपकी स्किन को हाइड्रेट रखने में बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर बिल्कुल ही नेचुरल रोज़ वाटर है, गुलाब का अर्क है, तो आप वो इस्तेमाल कर लें, नहीं तो मार्केट बेस्ड भी चल जाएगा, ठीक है। रोज़ वाटर में इसके अंदर थोड़ा सा ऐड करेंगे, मुझसे थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, ठीक है, लेकिन आपने ध्यान से थोड़ा थोड़ा करके ड्रॉप ड्रॉप डालना है। रोज़ वाटर के और भी benifits हैं, तो आपकी स्किन जो है काफ़ी ज़्यादा benifits उसे पहुंचेंगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि हाँ हम रोज़ रोज़ ये नहीं कर सकेंगे, तो आप नॉर्मल जो हमने वहाँ पर दूसरे ब्लू वाले बाउल में पेस्ट रेडी किया है, बस उसे रोज़ उठाएं और बॉडी पे स्क्रब कर लें शावर के टाइम। नहीं तो दूसरा भी ये रोज़ वाटर वाला भी है, जो आपको ठीक लगे आप कर लें। दोनों के ही फ़ायदे आपको तमाम फ़ायदे जो हैं बढ़ चढ़ कर मिलने वाले हैं, कोई भी मसला नहीं है, ठीक है। कोई भी एज इसका इस्तेमाल कर सकती है, चाहे वो बुढ़ापा है, जवानी है या बचपना है। लेकिन मेक श्योर कि जो छोटे बच्चे हैं यानी पाँच साल के नीचे, तो उनकी स्किन पे ना इस्तेमाल की जाए, क्योंकि जो बच्चे होते हैं ना, चिल्ड्रंस होते हैं, इन्हें टीनेजर्स, अडल्ट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और फिर आप गो ऑन इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर कि चिल्ड्रन इसे इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये थोड़ा सा आपकी स्किन को एक्सफोलिएट एंड डेड स्किन को रिमूव करता है। तो बच्चों की स्किन जो है ना सेंसिटिव, उससे भी कई ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो फिर उनकी स्किन पर मैं नहीं कहूँगी कि इसका इस्तेमाल करें, लेकिन बाकी आप टीनेजर्स, अडल्ट पे इसका यूज़ कर सकते हैं। एंड गो ऑन फिर आप जिस भी चेहरे पर इस्तेमाल करना चाहें आप यूज़ कर सकते हैं। चिल्ड्रन यानी छोटे बच्चों के अलावा उनकी सेंसिटिव स्किन का प्रॉब्लम है, ठीक है। लेकिन बहरहाल टीनेजर एंड अडल्ट में अगर कोई सेंसिटिव स्किन वाला है तो उसके लिए तो कोई मसला नहीं है।
वो इसका यूज़ कर सकते हैं। आप इसे स्टोर कर सकते हैं तकरीबन एक हफ़्ते तक या उससे ज़्यादा तो पंद्रह दिन तक। उससे ज़्यादा आपने इसको स्टोर नहीं करना है, फिर आपको फिर से बनाना पड़ेगा। और बनाने में कोई मुश्किल नहीं है, बस एक ही बारी में जो है ना beans का पाउडर काफ़ी ज़्यादा बना के आप रख लें और जब चाहें उसमें honey मिलाएं और उसका इस्तेमाल कर लें विटामिन सी ऑयल के साथ या फिर उसके बिना भी। तो बनाने में तो इसका कोई मसला नहीं है। बहरहाल आप इसे एक हफ़्ता या उससे ज़्यादा पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं। आप ज़्यादा इसका इस्तेमाल ना करें। रोज़ इस्तेमाल करना चाहें तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, आप रोज़ इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हम गर्मी में रोज़ाना शावर लेते हैं तो रोज़ आप इसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं रोज़ नहीं, हफ़्ते में एक दो दफ़ा, तो जी हाँ नेचुरल है, जब मर्ज़ी इस्तेमाल करें, कोई भी हार्श इसका जो है ना साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। एंड आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन बड़ी सॉफ्ट हो गई है, बहुत सॉफ्ट हो गई है, बिल्कुल बेबी सॉफ्ट, क्योंकि इसने मेरी स्किन को एक्सफोलिएट करके डेड स्किन को रिमूव करके स्मूथ एंड सॉफ्ट कर दिया है। मैं मिलती हूँ आप सबको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।